हेलो बच्चों, आज हम बात करेंगे relation between torque and angular acceleration की, ठीक है? torque एंड एंगुलर एक्सेलरेशन ये Rotational motion से संबंधित है। जब कोई बॉडी किसी एक्सिस के चारों तरफ रोटेट करती है तब ये रिलेशंस निकल के आती हैं। तो हमें पता है बॉडीज़ के अंदर बहुत सारे मास पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है? एक दो तीन, सभी के M one M two M three mass और radius R one R two R three, ठीक है? तो हम किसी एक मॉलिक्यूल्स के लिए लेंगे ये। तो एक मॉलिक्यूल्स के लिए हमें, हमने ये भी पढ़ा है कि फोर्स, बॉडी पे फोर्स लगाएँगे तो वो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स पे बटेगा वो फोर्स। तो हमने पहले मॉलिक्यूल्स के लिए एफ वन मान लिया एम वन इंटू ए, ठीक है, ये फोर्स अप्लाई कर दिया। अब चूंकि इसको तो रोटेश, रोटेट होना है इस बॉडी को, तो, तो रोटेशन के लिए रेडियस होना ज़रूरी है, रोटेशन के लिए एक स्टेशनरी एक्सिस होना ज़रूरी है। स्टेशनरी एक्सिस जैसे पहिया घूमता है मोटरसाइकिल का तो एक्सल होता है, एक्सल स्टेशनरी रहता है, एक जगह रहता है, लेकिन उसके चारों तरफ पहिया घूमता है, पहिया घूमता है, लेकिन पहियों का कनेक्शन एक्सल से कौन कराता है? तिल्लियाँ कराती हैं, उसकी रेडियस का काम करती हैं। यानी बॉडी का सेंटर, बॉडी का किसी एक्सिस से जो कनेक्शन कराए वो रेडियस, जब तक वो नहीं मिलेगी जब तक रोटेशन संभव नहीं है। तो अगर इस Rotational motion में फोर्स है, ये तो लीनियर मोशन देगा। रोटेशन के लिए हमें रेडियस इन्वॉल्व करनी होगी जिससे रेडियस एक्सिस से कनेक्शन कराए और वो घूमे। तो रेडियस को कनेक्ट करने के लिए, इन्वॉल्व कराने के लिए हम इसको बोलेंगे मोमेंट लेना, फोर्स का मोमेंट। फोर्स का मोमेंट कब होगा, यानी रोटेशन कब होगा? जब बॉडी से रेडियस का रेडियस कनेक्शन कराए, कहाँ से? एक्सिस से। बॉडी का किसी एक्सिस से कनेक्शन कौन कराता है? रेडियस कराती है। तो रेडियस कनेक्शन कराने के साथ ही फिर वो मोशन नहीं करेगा, फिर तो एक्सिस के चारों तरफ रेडियस की हेल्प से मोशन रोटेशन करेगा। तो जैसे ही हम फोर्स का मोमेंट ले लेंगे, रेडियस ले लेंगे, तो तुरंत torque बन जाएगा। आर वन मोमेंट इधर ले आ तो इधर भी लेना पड़ेगा। तो भाई ये हो गया tau one R one M one और ए के प्लेस पर आर वन अल्फा लिख लिया। यहाँ से M one R one square into alpha, tau one I one alpha, ये moment of inertia होता है इसका। इसी तरह से tau two I two alpha. तो इस तरह से हम टॉ पूरी बॉडी के लिए सभी पार्टिकल्स का torque ऐड कर लेंगे, ठीक है। क्या कर लेंगे? Add. Tau one plus tau two plus dot dot dot, तो I one plus I two plus I सब जुड़ जाएंगे ये टॉ। तो ये हो जाएगा भैया आई क्रॉस अल्फा। ये ही, ये भी एक रिलेशन, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन होती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका torque की एंगुलर एक्सेलरेशन और moment of inertia के साथ रिलेशन। Thank you.